सभी को नमस्कार, इंजीनियरिंग ड्रॉइंग और कम्प्यूटर ग्राफिक्स पर हमारे आनलाइन प्रमानन पाच्चे क्रमों में आपका स्वागत है, हम एक नए मोड्यूल 6 को कवर कर रहे हैं जो बास्ताव में आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स को देखने से पहले आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स के साथ शुरू होता है, हम देखेंगे कि इन विभिन प्रकार के प्रक्षेप इंजीनियरिंग ड्रॉइंग पार्ट्यक्रम में शामिल है, अतर विभिन प्रक्षेप आम तोर पर संपूर्ण इंजीनियरिंग ड्रॉइंग ग्राफि किया जा सकता है, समानतर प्रक्षेपों में हमारे पास और्थोग्राफिक प्रक्षेप तथा तिर्यक प्रक्षेप और्थो ग्राफिक प्रक्षिप में हैं विशेश रूप से लंबवत प्रकार के निर्दिशांक तंत्र में हमारे पास बहु विचार और एक सोनो मेट्रिक प्रकार के प्रक्षिप हैं इसलिए बहु विचारों में हमारे पास पहले कोण के अनुमान है इसलिए अलग-अलग द्रिश शीर्श द्रिश साइल व्यू सामने का द्रिश इस तरह की चीजें हम देखेंगे और तीसरे इंगल प्रोजेक्शन भी शायद आमतोर पर सिवल इंजीनियर और आर्किटेक्चर के लोग योजना और उन्नयन प्रकार की तक्नीकों का उभियोग करते हैं ये तीन आयामी वस्तु पर आने एक वाले विचार हैं एक्सोनोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स में ये और्थोग्राफिक हैं हमारे पास आयसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स, डायमेट्रिक प्रोजेक्शन्स और ट्रायमेट्रिक प्रोजेक्शन्स हैं बाद में हम इन isometric, diametric, trimetric projections के बारे में अधिक जानेंगे. इसी प्रकार यदि यह तिर्ची तरह के प्रक्षेप है तो हमारे पास cabinet kind, cavalier kind, military kind हैं तो भी हमारे पास द्रिश्ट कोन हैं? इसी प्रकार परिप्रेक्ष में ये बिंदू पर आधारित हैं. हम एक निश्चित बिंदू पर विचार करते हैं और हम किस प्रकार के विचार देखेंगे कि हमारे पास एक बिंदू प्रक्षेप, वास्तविक बिंदू प्रक्षेप हैं जैसे बिंदू यहां से, अगर हम विचारों की कलपना कर रहे हैं कि यह कैसा दिखता है और तीन बिं अतह इन विभिन प्रक्षेपों के अंतरगत हमने एक सोनोमेट्रिक प्रक्षेप को देखा है यहाँ एक पैरलल प्रोजेक्शन टिकनीक है जिसका उपियोग किसी वस्तु को प्रक्षेप अथवा चित्र प्लेन के सापेक्ष किसी वस्तु को अक्ष पर घुमा कर चित्र में ट्रोइंग बनाने के लिए किया जाता है। इसलिए हमारे पास ऐसी वस्तु है जिसे हमें इस प्रकार घुमाना है कि हमारे पास विभिन प्रकार के द्रिश्य तथा इसके पैरलल प्रोजेक्शन टेक्नीक होंगी इसलिए जो भी हम देखते हैं वे केवल वही चीजे हैं जिन्हें हम दिखाते हैं। इसमें तीन वरायटी हैं आइसोमेट्रिक, डाइमेट्रिक तथा ट्राइमेट्रिक प्रोजेक्शन्स विशेश रूप से आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स हैं। इन में से एक लाइन इंसाइड्स पर 30 डिग्री कोण बनाती है. हम इस कोण को डाइमेट्रिक में आधे, देखेंगे कि यह कोण 30 डिग्री से कम है जिसे हम एक और 15 डिग्री कहते हैं. यदि Trimetric प्रक्षेप हैं तो हमारे पास तीन भिन कोण हैं, तो हमारे पास 15 डिगरी 45 डिगरी होगा और शेश चीज अन्य कोण बनाती है, इसलिए इस तरह के तीन कोण यदि हम Isometric में Trimetric का उपयोग करते हैं तो उसी तरह के कोणों में हमारे पास 30 डिगरी, Dimetric में हमारे पा के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, Isometric का अर्थ है, बराबर मापों यहां मापों कोणों के बारे में हम यहां प्राप्त करेंगे और यहां समानतर प्रक्षेप का एक प्रकार है, समानांतर के लिए दूसरा शब्द Exonometric है, जहां X और J अक्ष, क्षैतिज प्लेन में 30 ड बस तो ले रहा हूँ, उदाहरन के लिए यहां, Qoboid यहां कोण 30 डिग्री है, इसी तरह यहां कोण 30 डिग्री है, Exonometric अक्ष के बीच का कोण 120 डिग्री के बराबर है, इसलिए अब हमारे पास किनारों के किनारों की Qoboid रेखाएं हैं, अतर आए हम एक किनारे को भी को कहते हैं इस प्रकार के कोण एक तथा किनारा भी के बीच का कोण सदैव 120 डिग्री होगा यद्यपी वास्तविक वस्तु एक दूसरे के लिए 90 डिग्री कोण और्थोगोनल है परन्तु जब हम दो डायमेंशल प्लेन पर आइसोमेट्रिक प्र एक 120 डिग्री समान रूप से बनाता है यह पहली बात है हम क्या सीखेंगे तो अगर मैं एक ड्रॉइंग यहां बना रहा हूँ कोई भी वस्तु अब्जेक्ट डायमेंशन जो यहां 30 डिग्री बनाने के लिए आवश्चक है इसी तरह यह 30 डिग्री बनाता है उदाहरण के लिए एक ट्यूब के किनारों को प्रक्षेपित किया जाता है ताकि सभी माप बराबर हो और एक दूसरे के साथ समान कोण 120 डिग्री बनाते हैं जो की आईसोमेट्रिक व्यू के लिए पहली चीज है आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में एक सोनोमेट्रिक अक्ष के बीच के सभी कोण बराबर हैं यह 120 डिग्री बनाने के लिए है और वे बराबर हैं तीसरा बिंदू आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन का उत्पादन करने के लिए वस्तु को उन्मुक करना है ताकि इसके प्रमुक किनारों को हम प्रमुक किनारों को कहते हैं उदाहरन के लिए यदी मैं एक किनारे का चैन कर रहा हूं भी किनारे सी किनारे ये मैं आर्बिट् कोण बनाना चाहिए, इसलिए हमें उस वस्तु को और इस प्रकार घुमाना होगा कि जब मैं उस वस्तु की कल्प ना करता हूँ, तो इन किनारों को 120 डिग्री बनाना होगा. अब हम आईसोमेट्रिक एक्सिस तथा आईसोमेट्रिक प्लेन के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे. क्यूब के आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में कोण या तो 120 डिग्री या 60 डिग्री हैं हम, और को परिभाशित करते हैं सभी 90 डिग्री कोणों के प्रक्षेप हैं. इसलिए हम एक क्यूबॉइड लेंगे उदाहरण के लिए हम एक क्यूबॉइड जहां किनारो 90 डिग्री हैं हम इस प्रकार अभिमुखी हैं कि इन किनारों के बीच कोण 120 डिग्री. बनाता है हम यहाँ पर आइसोमेट्रिक एक्सिस के रूप में किनारों का उपयोग कर सकते हैं क्यूबॉइड किनारे 120 डिग्री बना रही हैं इसलिए ये रेखाएं. हमारी आइसोमेट्रिक गुरी हैं एक, दो, तीन यदी. आप इसे देख रही हैं तो वे 120 डिग्री नहीं बना रही हैं. इसलिए वे आइसोमेट्रिक एक्सिस नहीं हैं जो भी किनारों को 120 डिग्री बनाते हैं हम उन्हें अक्ष कहते हैं. क्यूब के आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में क्यूब तथा उनके समानतर किसी भी प्लेन के क्यूब आइसोमेट्रिक प्लेन कहलाते हैं. तो यहां फेस हैं यहां एक फेस है यहां दूसरा फेस है और यहां है दूसरा फेस तो यह आइसोमेट्रिक प्लेन है, जोकि उसके समानतर किसी भी प्लेन के बराबर है साथ ही, हम इसे आईसोमेट्रिक प्लेन कहते हैं. यदि हम आईसोमेट्रिक प्रोजेक्षं में एक क्यूम ले रहे हैं, तो हम इसे एक हिक्सागॉन की तरह महसूस करते हैं. इसलिए आई इन किनारों को देखें. ये मानक कर्वेंशन है जब कोई सुरक्षा चीज के लिए ड्रॉइंग शीट की आपूर्ति करता है. इन किनारों में से किसी एक के लाइन पैरलल को आईसोमेट्रिक लाइन कहा जाता है यह एक आईसोमेट्रिक लाइन है उसके समानांतर. कोई भी लाइन आईसोमेट्रिक लाइन्स भी है. अगर हम इस आईसोमेट्रिक एक्सिस के समानांतर एक रेखा नहीं ड्रॉइंग कर रहे हैं तो हम नौन आईसोमेट्रिक लाइन्स कहते हैं. उदाहरण आई अब हम एक line draw करते हैं इस प्रकार, यह नीली रेखा, इस isometric axis के समानतर नहीं है इस प्रकार की रेखाएं जिन्हें हम non-isometric lines कहते हैं तो बाद में हम देखेंगे कि true lines शायद isometric रेखाओं पर होती हैं जब आप कोणों को माप रहे होते हैं जब आप रेखाओं को माप रहे होते हैं तो किसी को इसे isometric axis के संदर्भ में गिन्ना होता है हमें non-isometric lines पर कोई length नहीं लेनी चाहिए हम उन बिंदूओं को दर्शाते हैं जो उन दूरी को मापते हैं फिर दूरी को isometric के रूप में बदलते हैं फिर हम true lines में परिवर्तित हो जाएंगे इसलिए पहला कदम जब आप इन isometric planes पर काम कर रहे हैं तो isometric अक्ष और रेखाएं किसी भी जानकारी को हमें इस isometric axis से प्राप्त करने के लिए केवल जानकारी है जिसे आगे संशोधित किया जाना है अतर हम यहां एक cube ले रहे हैं तो हम isometric scale का उपियोग करते हैं इसे isometric length से वास्तविक लंबाई के रूप में परिभाशित किया जाता है अतर क्योबॉइड की एक आई dimensions वास्तव में हो सकती हैं जब हम इसे एक कागज पर isometric projection के परिप्रेक्ष में निरूपित कर रहे हैं वस्तु का आकार हो सकता है वन यूनिट लेंथ नहीं हो सकता है यह सामान्य रूप से बिंदु पर परिवर्तित होता है true length का two times हम यह calculation देखेंगे उदाहरन के लिए यदि हमारे पास एक वास्तविक scale है जो length हम एक प्रक्षेपन के रूप में पस्तुत करना चाहते हैं तो एक dimension projection यदि मैं वास्तव में इसे दिखाना चाहता हूँ तो यह scale 45 degree के कोण पर है और जब हम इन को आइसोमेट्रिक में प्रक्षेपित कर रहे हैं उदाहरन के लिए इस length हम इसे 30 degree बाद तो पर प्रोजेक्ट करने के लिए जा रहे हैं यह लंबाई है क्या हम इसे graph sheet पर दिखा रहे हैं इसलिए drawing sheet पर हम हमेशा x निर्देशांक y निर्देशांक प्रकार की जानकारी के संदर्भ में मापते हैं उदाहरन के लिए की x जानकारी यदि मैं इसे माप रहा हूँ तो drawing sheet पर वह बिंदू क्या हो सकता है यह x इस संदर्भ में हो सकता है कि मैं इसे लिख सकता हूँ, कॉस्क दीज एक्स के बराबर है, हालांकि वास्तविक रेखा 45 डिग्री, लेंथ 45 डिग्री, इन्क्लीनेशन पर है, तो उस स्थिती में हम उस रेखा वी को 45 डिग्री का कोन बनाते हुए कहते हैं, इसलिए वी कोस 45 फिर से एक्स के बराबर है, क्योंकि हम फिर से उस लेंथ को इस प्लेन पर प्रक्षेपित कर रहे हैं, इसलिए दोनों ही मामलों में एक्स समान रहता है, वी कोस 45, कोस 30 के बराबर होता है, इसलिए drawing sheet पर यदि मैं उस वास्तविक रेखा और इस प्रक्षेपित रेखा के लिए समान x का प्रतिन इधित्व करने जा रहा हूँ, तो मुझे एक दूसरे की बराबरी करनी होगी, यदि मैं एक दूसरे को equate करूँगा, तब ये by भी जो true length है मुझे, cos 45 by cos 10, राप्त तो यह true length है और यह isometric length है, इसलिए isometric scale वास्तव में ऐसी terminology को परिभाशित करती है, जहां हम isometric lines की तुलना true lines से करने जा रहे हैं, तो जब हम isometric lines को देख रहे हैं, तो यह हमेशा इस x अक्ष 30 degree पर बनाता है, यद्यपी अक्ष 120 degree देता है, लेकिन जब हम क्षयतिज के सापे एक्ष माप रहे हैं, तो यह 30 degree बनाता है, तो isometric length तेजी से आता है, cos 30 यहां true length factor 45 पर आता है, इसलिए आपका isometric scale सदैव cos 45 by cos 30 होगा, इस स्थिती में यह 1 over root 2, by root 3 by 2 होगा, जो की बिंदू 8 165 है यह, scale है जिसे हमें इसका उपियोग करना है, यह लगभग 82 प्रतिशत है, तो कोई भी isometric length जो भी हम दर्शाने जाने जा रहे हैं, वह आपकी वास्तविक लंबाई का आठ दो गुना होगा, इसलिए यदि मैं आपको एक drawing sheet दे रहा हूँ, जिस पर isometric रेखाएं हैं, जो हम वास्तव में माप रहे हैं, तो उस length का आठ दो गुना होगा, उदाहरण के लिए, यदि हम इस वस्तो की drawing sheet पर देख रहे हैं, तो मूल वस्तो उस isometric projection से बहुत बड़ी होगी, आपके full scale द्रेशे को आठ दो गुना तक कम कर दिया जाएगा, और ध्यान दीजिये की, isometric में यह कोण सदैव 120 डिग्री, होता है इसी प्रकार परिप्रिक्ष में यदि हम की तुलना करें उदाहरण के लिए, इस बिंदू पर यहाँ बिंदू है, आए हम लिंध कॉल करें, एच, और इस बिंदू के लिए इस बिंदू हम W कहते हैं, और यदि ह बाई W1 रूट 3 के बराबर है, ट्रॉप व्यू में यहाँ कोण 45 डिग्री बनाता है क्योंकि यहाँ एक ही वस्तु को देखने के लिए 30 डिग्री है, रिज्यूस स्केल की तरह दिखता, है 35 डिग्री कोण बनाता है, जब हम आईसोमेट्रिक द्रिश्य में वास्तविक वस्तुओं को निरूपित कर रहे हैं तो कोण रेखाओं में परिवर्टन करते हैं, आई इन लेंद स्केल्स तथा अन्य वस्तुओं के विशय में अधिक जानकारी ले, आईसोमेट्रिक ड्रॉइंग में वास्तविक लेंद की दूरी मात्र समदूरीक रेखाओं के अनुदिश मापी जा सकती है, वह रेखाएं हैं जो किसी भी आईसोमेट्रिक अक्ष के समानांतर चलती है, उदाहरण के लिए यदि मैं परिभाशित कर रहा हूँ तो ये आईसोमेट्रिक अक्ष हैं, मैं इसे ट्रूलेंद के रूप में माप सकता हूँ, कोई भी रेखाएं जो आईसोमेट्रिक अक्ष के समानांतर नहीं चलती हैं, उसे नौन आईसोमेट्रिक लाइन कहा जाता है, उदाहरन के लिए अगर मैं एक रेखा लेने के लिए जा रहा हूँ शायद यह, क्योंकि यह रेखा इसके समानतर है, यह उसके समानतर है, इसी प्रकार यह लाइन इस लाइन के पैरलल है, अधा यह आइसोमेट्रिक लाइन्स हैं, तथा मैं सदैव यह आइसोमेट्रिक लाइ वस्तु की सही लेंथ नहीं मिल सकती है नौन आइसोमेट्रिक लाइन्स में इंक लाइन दोर तिरची रेखाएं शामिल है और इसे सीधे नहीं मापा जा सकता है इसके बजाए उन्हें दो endpoints का पता लगा कर बनाया जाना चाहिए हमें उन बिंदूओं का पता लगाना होगा हम संबंधों का उपयोग है आइसोमेट्रिक ट्रू लेंथ के connection का उपयोग करते हैं फिर मूल्यांकन करने का प्रयास करते हैं कि छिपी हुई रेखाओं के संबंध में वह लंबाई क्या हो सकती है जब हम आइसोमेट्रिक अनुमानों पर प्रतिनिधित्व कर रहे हों आइसोमेट्रिक ट्रॉइंग में छिपी हुई रेखाएं तब तक छोड़ दी जाती हैं जब तक कि वे पूरी तरह से अबजिक्ट का वर्णन करने के लिए आवश्यक न हो अधिकांश आइसोमेट्रिक ट्रॉइंग में छिपी हुई रेखाएं नहीं होंगी यदि आप कोई आइसोमेट्रिक प्रक्षिपन खोल रहे हैं तो हम आमत और पर छिपी हुई रेखाएं नहीं दिखाते हैं जब तक कि छिपी हुई रेखाओं का उपयोग करने से बचने के लिए दिखाना बहुत महत्वपूर्ण नहों सबसे वर्ण नात्मक द्रिश्य बिंदु चुने इसलिए हमें उस वस्तु को इस तरह घुमाना होगा कि उस द्रिश्य में हमें उस वस्तु से जो कुछ भी मिल सकता है उसका अधिकांश विवरण हमें इन आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स को दिखाना होगा यदि एक आइसोमेट्रिक द्रिश्टिकोन नहीं मिला तो सपष्ट रूप से सभी प्रमुख विशेश्टाओं को दर्शाता है तब हमें छुपी रेखाओं का उपयोग करने की अनुमती दी जाती है इसलिए इस वर्णन के अधिकांश भाग से वस्तु को दर्शा रह जाना चाहिए यदि हम अभी भी यह इस पोजीशन में नहीं सकते की तब हम छिपे रेखाओं का प्रयोग कर सकते हैं अब सेंटर लाइन्स में वापस आने पर केंद्र रेखाएं केवल सिमेट्री दिखाने के लिए या डायमेशनिंग पॉइंट के लिए खीची जाती है सामान्य रूप से केंद्र रेखाएं नहीं दिखाई देती क्योंकि बहुत से आईसोमेट्रिक आ रेखन गैर तकनीकी लोगों को संसूचित करने के लिए प्रयोक तो होते हैं इंजिनियरिंग प्रयोजनों के लिए नहीं इसलिए जब आप आईसोमेट्रिक व्यू दिखा रहे हों यदि यह सबसे महत्वपूर्ण है तो केवल हम इस प्रकार की केंद्र रेखाएं दिखाएंगे अन्यथा हमें उन्हें डाइमेशन के संबंध में नहीं दिखाना चाहिए जब हम आयाम रेखाएं और एक से टेंशन लाइन्स दिखा रहे हों तो ये एक ही प्लेन पर होंगी इसलिए जो भी आयाम हम एक से टेंशन लाइन्स दिखाएंगे हम दिखाएंगे कि बे एक ही प्लेन में होने चाहिए सभी आयाम और नोट्स ट्रॉइंग के बाटम से उपर की और यूनिडाइरेक्शनल रीडिंग होना चाहिए और जब भी संभव हो व्यू के बाहर स्थित होना चाहिए इसलिए यदि आप देख रहे हैं तो उस दृष के बाहर यह भी व्यू के बाहर यह भी व्यू से बाहर है और आम तोर पर हम इसे बाटम से उस तक सभी तरह से मापते हैं इसी प्रकार मैं वास्तव में इस लेंद का पता लगाना चाहता हूँ bottom से सभी तरह मैं दिखा दूगा कि और ये इनके बाहर है text bottom से क्षेतिज दिशानिर देशों का उपियोग करके पढ़ा जाता है इस दिशा के क्षैतिज दिशानिर देशों के संबंध में हमें यह देखना होगा कि क्षैतिज के लाइन पैरलल हम इस पोजीशन में होंगे कि उदाहरन के लिए हम स्क्वाइर को देखें स्क्वाइर ए बी सी डी पर विचार करें जिसका डाइमेंशन 30 mm साइड है हमने इसे यहां दिखाया है यदि स्क्वाइर लंबवत प्लेन में स्थित है तो यहां आकरती में आइसोमेट्रिक व्यू में 30 mm साइड के साथ एक रोमबस के रूब में दिखाई देगा यहां इस तरह दिखता है यदि स्क्वाइर आइसोमेट्रिक प्रक्षेपों में उर्द्वाधर प्लेन पर स्थित है तो हमें इस तरह से रोटेट करना होगा कि हम इस कोण को जो कुछ भी बना रही हैं उसे 30 डिग्री की चीज के रूप में देखेंगे इसलिए उस आइसोमेट्रिक प्लेन पर आपका स्क्वाइर रोमबस जैसा दिखाई देता है या तो इस प्रकार से या उस प्रकार के प्रक्षेपों पर आधारित है जिस प्रकार हम को ग्यात करने का प्रयास कर रहे हैं यदि यह राइट हैंड उर्द्वाधर दिशा है तो हम ओरी इंटेशन को देखेंगे यदि यह लिफ्ट हैंड वर्टिकल फेस है तो हम इसे इस प्रकार देखेंगे में स्थित हो तो क्यूब के शीर्ष प्रिष्ठ की तरह हम उपर से देख रहे हैं और वह प्लेन क्षैटिज प्लेन पर है यह अकृती सी के रूप में दिखाई देगा हम इसे अलग-अलग दिशाओं में देख सकते हैं लेकिन जब हम इसे आईसोमेट्रिक प्लेन में निरूपित कर रहे होते हैं तो हमें इस तरह से रोटेट करना पड़ता है कि यह हमें अपनी पोजीशन को इस तरह से बदलना पड इन प्रमुक किनारों में से एक प्लेन के साथ 30 डिगरी का कोण बनाता है जिस तरह से हमें किसी भी आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन का प्रतिनिधित्व करना होता है अतरह यध्यपी क्यूब इस की भांती दिख सकता है एक द्रिश्य में हमें इस प्रकार रोटेट करना होगा कि जैसे प्रेक्षक उस के चारों और घूम रहा है ताकि एक किनारे के एक कोण को व्यू से 30 डिगरी कोण बनाता है अर्थात जिस तरह हमें इसे देखना है. इसलिए शीर्श द्रिश्य से हम इसे देख रही हैं. हमें उस स्क्वायर टॉप फेस को इस तरह से रोटेट करना है कि यह इन किनारों के साथ 30 डिगरी का कोण बनाता है जिसे देखने के लिए हमें इसे ड्रॉइंग शीट पर एक आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन के रूट म प्रस्तुत करना होगा. यहां हम इस रेक्टेंगल के विभिन प्रक्षिपों को एक रेक्टेंगुलर पाइपलाइन द्वारा दिखा रहे हैं उदाहरन के लिए आईसोमेट्रिक व्यू में बॉक्स. इस प्रकार निरूपित करेंगे कि इसे इस प्रकार से रोटेट किया जाये कि इन प्रमुक किनारों में से एक 30 डिग्री कोन बनाता है क्योंकि ये और्थोगोनल लाइन्स हैं इसलिए जब आप इसे रोटेट कर रहे हैं तो दूसरी 30 डिग्री रेखा भी बनाती है. हम इसे इस प्रकार से उपर उठाती हैं कि ये कोन एक दूसरे के साथ 120 यदि आप इसे और उपर उठाते हैं तो आपके पास अन्य एक सोनोमेट्रिक प्रकार के व्यूज होंगे. आपके पास 45 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 30 डिग्री हो सकते हैं इस तरह की डिग्री इस पर आधारित हैं कि हम इसे कैसे विजुलाइज करते हैं आपके पा है आए हम यहां एक स्लोट बाली कोई अन्य वस्तो लें और इसमें आइसोमेट्रिक व्यू में एक छेद भी है एक बार जब हम इन प्रमुक किनारों को परिभाशित करते हैं तो इन में से एक प्रमुक किनारा क्षैतिज के साथ 30 डिगरी बनाता है अब आए अन्य व्यूस को देखें कि क्या यह ट्राइमेट्रिक है जहां यह 30 डिगरी आइसो 30 डिगरी अलग अलग आकार में बदलने वाला है यह 30 डिगरी अलग नहीं हो सकता है यह भिन्न होता है इसलिए कुछ इस तरह से एंगल फाई जैसा एक साइड पर अन्य एंगल थीटा और कुल थीटा प् इस तरह से रोटिट कर रही हैं कि हमें ट्राइमेट्रिक प्रकार के व्यूज मिलेंगे इसलिए अगर में थीटा और फाई अलग मिल रही है और उनका समेशन 90 डिगरी से कम है हमारे पास ट्राइमेट्रिक व्यू है इसलिए समाना इसोमेट्रिक अबजिक्ट है जो हमारे हमें यह अलग-अलग plane में प्राप्त होगा, इसलिए हमारे पास अलग-अलग views होंगे. अब हम Dometric View को Dometric View में देखते हैं हमारे पास दोनों तरव थीटा एंगल है और यह थीटा एंगल 0 से 45 डिग्री के बीच बदलता है और यह 30 डिग्री नहीं है. तो हमारे पास हमेशा यह अबजिक्ट है, उदाहरन के लिए हमारे पास यह अबजिक्ट है हमें. इस अबजिक्ट को इस प्रकार रोटेट कारना होगा कि हमें Dometric में भिन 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 व्यूस दिखे, इन किनारों में से एक हमेशा एक ही कोण पर 0 से 45 डिग्री के बीच का कोण बनाता है, इसे दूसरी तरख देखना पड़ता है. यह भी एक उदाहरण है कि हमारे पास Isometric View के लिए एक अबजिक्ट है. अगर हम उन में से कुछ को अक्ष के रूप में स्थिर कर रहे हैं उदाहरण के लिए यह एक अक्ष है, यह एक और अक्ष है, यह एक और अक्ष है, है हमारे पास, है यह अक्ष 30 डिग्री, है यहा अक्ष भी 30 डिग्री है और यह और्थोगुनल है डायमेट्रिक के मामले में हम इस अक्ष है जो समानतर है हमारे पास एक और अक्ष है कि भी समानतर है ये एक ही कोण है लेकिन 30 डिग्री नहीं है इसलिए इस तरह की चीजें जिन्हें हम डायमेट्रिक प्रकार के प्रोजेक्शन्स को पहले के दिनों में कहते हैं जैसे कि लगभग 100 या 150 साल पहले पेटिंट आमतोर पर इस डायमेट्रिक प्रकार के प्रोजेक्शन्स के साथ जाते थे मुख्य रूप से UK प्रकार के प्रोजेक्शन्स जो वे आईसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स के लिए उपयोग करने का प्रयास करते हैं। अगली क्लास में हम इन आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन्स के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे धन्यवाद.